दोस्तों, आज की इस video में हम पहुंचे हैं मोहल्ला आज़ाद नगर के ब्लैक ताज, यानी कि शाहनवाज खां के मकबरे के समीप एक जो मकबरा है उसके, उसको दिखाने आज हम आपको लेकर आए हैं। तो आप देख सकते हो मेरे पीछे ये खूबसूरत ये टूटता फूटता ये मकबरा मौजूद है। यहाँ पर आप देख सकते हो ऊपर जो जाली दिखाई दे रही है, इसकी खिड़की जालीदार वो भी अभी टूट चुकी है। और यहाँ मैं अगर आपको दिखाऊँ तो ये इसके तहखाने का रास्ता है जो कि काफ़ी छिन्न भिन्न हो रखा है, ये टूटता हुआ नज़र आ रहा है। और अगर इसके अंदर भीतर हम जाकर देखें इसे तो यहाँ एक कब्र मौजूद है और ये इमारत खंडर होती हुई नज़र आती है। और यहाँ आप देख सकते हो ये यहाँ एक कब्र मौजूद है। और अंदर की अगर इमारत हम देखें तो यहाँ थोड़ी साफ़ सफाई अभी दिखने लगी है, लेकिन एक वक्त पहले जब यहाँ मैं तकरीबन एक साल पहले आया था तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा घास फूस और ज़्यादा कचरा मौजूद हुआ करता था, लेकिन आज यहाँ पर थोड़ी सी सफाई मौजूद है। लेकिन ये इमारत लगभग टूटती हुई नज़र आ रही है। यहाँ पर जो है तो सरकार ने काफ़ी ध्यान देनी चाहिए और इस मकबरे को खूबसूरत से अंदाज में डेवलप करने चाहिए ताकि टूरिस्ट का अट्रैक्शन burhanpur की ओर ज़्यादा से ज़्यादा बढ़े। तो दोस्तों ये अगर आप इस तरफ देखें तो ये आपको दिखाई दे रहा होगा काला ताजमहल है और काले ताजमहल के समीप ही यहाँ पर यह इमारत देखने को मिलती है। ये इमारत काफ़ी खूबसूरत है, दो मंजिला इमारत है लगभग। आप इसके ऊपर की मंजिल भी देख सकते हो, अभी फ़िलहाल में ये मौजूद है। और अगर हम इसके इस तरफ देखें तो ये काला ताजमहल दिखाई देता है और इसके समीप ही उतावली नदी नीचे मौजूद है। ये मकबरा काफ़ी खूबसूरत दिखाई देता है। आज यहाँ पर पंछियों का रहवास हो गया है, लेकिन यहाँ पर अगर हम देखें इस ओर से तो यहाँ पर चढ़ने के लिए रास्ता भी ऊपर मौजूद है, लेकिन आज ये काफ़ी ज़्यादा हद तक खंडर अवस्था में मौजूद है। अगर इसे डेवलप किया जाए तो आज भी ये इमारत टूरिस्ट अट्रैक्शन के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है और इससे burhanpur में टूरिस्टों का अट्रैक्शन बढ़ेगा और रोज़गार burhanpur में ज़्यादा से ज़्यादा पैदा होगा, burhanpur की ओर ज़्यादा लोग आकर्षित हो गए। यहाँ हम देख सकते हैं यहाँ कुछ इस तरीके से यहाँ ये कुछ निशानियात अभी भी बाकी नज़र आती है। और यह इस तरीके से यहाँ जो खंबे हुआ करते होंगे यहाँ से लकड़ी के या फिर जो भी वो निकल चुका है मटेरियल यहाँ का। लेकिन अगर यहाँ हम देखें तो यहाँ एक कब्र मौजूद है और इसका ये ऊपरी ढांचा है, अंदर इसके तहखाने में कब्र मौजूद है। और यहाँ ऊपर हम देखें तो आज भी यहाँ पर बेल बूटों की नक्काशी और चित्रकारी हमें दिखाई देती है, आप ये देख सकते हो। तो ये इस तरीके से यहाँ पर burhanpur के अंदर ये मौजूद है। साथ ही साथ दोस्तों ये मकबरा किसका है, ये जो इमारत है किसकी है, इसका इतिहास तो हमें नहीं मालूम। अगर आपको इसके इतिहास के बारे में जानना है तो हमें ज़रूर बताइएगा, कमेंट कर दीजिएगा। और साथ ही साथ इस इस मकबरे के काम के लिए, इस मकबरे के इस इस हालत के लिए आप क्या कहेंगे हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और ऐसी ही नॉलेजेबल इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। video पसंद आने पर video को लाइक करना ना भूलें। देखते रहिए हमारी वीडियोज़ और अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।